So hi everyone, welcome to Induction Physics by Imran Khan. तो इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं PYQs of numericals with solution from chapter number 9 curretelectricity. तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर Chapter से बोर्ड एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो पूछे जा चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं that is question number 1, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2022 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। When two cells of EMF E1 and E2 are connected in series so as to assist each other, their balancing length on the potentiometer is found to be 3.2 meter. तो सबसे पहले यहाँ पर क्या बोला है कि दो सेल्स हैं और दो सेल्स का जो यहाँ पर EMF गिवन है, तो एक का EMF E1 है और दूसरे का EMF E2 है। और सबसे पहले तो दोनों एक दूसरे को असिस्ट कर रहे हैं। तो जब E1 E2 एक दूसरे को असिस्ट करते हैं तो हम उसे क्या करते हैं, E1 plus E2 लिखते हैं। और इसका जो बैलेंसिंग लेंथ है उसे हम मान लेते हैं L1, और इसकी जो value यहाँ पर गिवन है that is equal to 3.2 metre. तो देखो, अगर आपको याद होगा आपने पोटेंशियोमीटर के यूजेस यानी एप्लीकेशन पढ़े थे, जहाँ पर एक एप्लीकेशन था to compare the EMF of the cell. तो बेसिकली ये वही सम एंड डिफरेंस मेथड वाला क्वेश्चन है, जहाँ पर हमें पहले दिया है कि जब दो सेल असिस्ट कर रहे थे एक दूसरे को तो उनका जो बैलेंसिंग लेंथ था that is 3.2 metre. और आगे क्या बोला है, when the two cells are connected in series so as to oppose each other. और हमें पता है जब दोनों एक दूसरे को अपोज करते हैं तो हम इसे E1 minus E2 लिखते हैं, और इसका जो बैलेंसिंग लेंथ है that is equal to 0.7 metre दिया है। ठीक है, यानी जब दोनों सेल एक दूसरे को असिस्ट कर रहे थे तो उसका बैलेंसिंग लेंथ है 3.2 मीटर, और जब दोनों एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं तो इसका बैलेंसिंग लेंथ है 0.7 मीटर। आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, compare the EMF of two cells. EMF of two cells मतलब कि हमें E1 by E2 को कंपेयर करके इसका आंसर बताना है। ठीक है, तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। EMF of two cell का कंपैरिजन का फॉर्मूला होता है E1 by E2 is equal to L1 plus L2 upon L1 minus L2। ठीक है, तो बस ये फॉर्मूला आपको यहाँ पर लगा देना है। Therefore E1 by E2 will be equal to L1 की जो value मुझे गिवन है वो कितना दिया है, 3.2 दिया है, और वहीं L2 की value कितनी है 0.7, अपॉन यहाँ पर करूँगा तो क्या आ जाएगा, that will be 3.2 minus 0.7। तो अब इसे हमें क्या करना है, सिंपली प्लस एंड माइनस करना है। तो E1 by E2 will be equal to ये हो जाएगा 3.9 अपॉन, और 3.2 में से 0.7 को माइनस करेंगे तो 2.5 हो जाएगा। नेक्स्ट हमें क्या करना है, देयरफॉर लिखना है E1 by E2 is equal to, देखो अगर ऊपर नीचे से मैं पॉइंट हटाऊं तो इसे मैं 39 अपॉन क्या लिख सकता हूँ, 25 लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ, 39 अपॉन 25। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, सिंपली इसे डिवाइड करना है। तो यहाँ पर आप लिख लो 39, यहाँ पर आपका आ जाएगा 25, वन जा क्या हो जाएगा 25, बैलेंस क्या आएगा, फोर वन फोर्टीन, अब पॉइंट लगाओगे तो ज़ीरो आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा कितना होता है, वन ट्वेंटी फाइव, तो वन ट्वेंटी फाइव बैलेंस कितना आ जाएगा, फिफ्टीन, ज़ीरो यूज़ कर लेते हैं, ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा कितना होता है, वन फिफ्टी। तो therefore E one by E two का जो हमें आंसर मिला, E one by E two it is equal to one point five six, ठीक है, क्या मिला, वन पॉइंट फाइव सिक्स मिला। तो इस तरीके से हमें इसका आंसर यहाँ पर लिखना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2022 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। Two cells of EMF 4 volt and 2 volt having internal resistances 1 ohm and 2 ohm are connected in parallel. So to send current in the same direction through an external resistance of 5 ohm, find the current flowing through the external resistance. तो देखो ये पर्टिकुलर टाइप का जो क्वेश्चन है ये हमारे एक्सरसाइज में स्टार्टिंग में जो दो Numericals हैं इस चैप्टर के वहाँ पर गिवन है और मैंने दोनों Numericals को एक्सप्लेन किया है जहाँ पर हमारे Exercise Numericals solution का मैंने वीडियो प्रोवाइड किया है। तो आप ध्यान से देखोगे तो वहाँ पर एक क्वेश्चन आया था जहाँ पर value मिलती है फाइव बाई सेवनटीन, यहाँ पर हमें इसकी value मिलती है टेन बाई सेवनटीन। तो आप डायरेक्टली वहाँ से भी अगर आपने सॉल्व किया होगा तो आप ये आसानी से कर लोगे, और अगर नहीं भी आता है तो इसके साथ मैं वो वीडियो को अटैच कर देता हूँ, तो आप ये वीडियो देख लेना। खाली इसमें वैल्यूज़ चेंज हो रही होंगी, बाकी और कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, तो इसे बड़े आसानी से आप कर लोगे। Two cells of E M F one point five volt and two volt. तो यानी यहाँ पर हमें बोला है कि दो सेल्स हैं, एक सेल का जो ई एम एफ है उसकी value यहाँ पर गिवन है वन पॉइंट फाइव वोल्ट, वहीं जो हमारा दूसरा सेल है उसका जो ई एम एफ है it is equal to two volt. ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, having respective internal resistances of one ohm and two ohm. तो इनका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है आर वन की value वो कितनी है वन ओहम, और जो are to की value है वो कितनी गिवन है टू ओहम। ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, आर कनेक्टेड इन पैरेलल। तो ये जो दोनों ई एम एफ हैं इनको हमने कैसे कनेक्ट किया है, पैरेलली कनेक्ट किया है, so as to send current in same direction through an external resistance of five ohm. और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की जो value गिवन है वो कितना दिया है यहाँ पर देखो फाइव ओहम। ठीक है, आगे क्या बोला है, find current through external resistance. तो करंट थ्रू एक्सटर्नल रेजिस्टेंस मतलब क्या निकालना है, आई निकालना है। ठीक है, ओके। तो अब अगर आप कंडीशन के हिसाब से देखोगे क्वेश्चन में जो गिवन डेटा है हमारे पास उसमें हमें ये समझ में आता है कि it is similar to question number ten, सिर्फ यहाँ पर वैल्यूज़ बदल गई हैं, बाकी जो गिवन डेटा है और जो हमें फाइंड आउट करना है वो ऑलमोस्ट क्या है, सेम है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिंस यहाँ पर हमें किरचॉफ सेकंड लॉ अप्लाई करना होगा तो हमें बेसिकली एक सर्किट डायग्राम की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम सर्किट डायग्राम बना लेते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पर क्या बोला है कि यहाँ पर सबसे पहले ई एम एफ है ई वन, तो ये ई एम एफ का पॉजिटिव टर्मिनल, ये ई एम एफ का नेगेटिव टर्मिनल और उसके साथ कनेक्टेड है इंटरनल रेजिस्टेंस। ठीक है, उसके बाद एक दूसरा ई एम एफ है, उसका ये पॉजिटिव टर्मिनल, इसका ये नेगेटिव टर्मिनल और उसके साथ इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है आर टू। और क्वेश्चन में बोला है ये दोनों कैसे कनेक्टेड हैं, they are connected in parallel, तो पैरेलली कनेक्ट कर देते हैं।
उसके बाद बोला है कि ये जो हमारा पैरेलल कॉम्बिनेशन है इसको हमने एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट किया है और ये जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है ये यहाँ पर हम क्या डिफाइन करेंगे, कैपिटल आर से डिनोट करेंगे। और इस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की जो वैल्यू गिवन है इस बार वो कितना दिया है, फाइव ओहम। अगर आपको याद है तो इससे पहले वाला जो हमने क्वेश्चन किया था वहाँ पर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की वैल्यू टू ओहम दिया था। ये हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस आर वन है, ये इंटरनल रेजिस्टेंस आर टू, इसका E M F E one और इसका ई एम एफ ई टू। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं करंट डिस्ट्रीब्यूशन की। तो जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पर E M F E one है, यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। तो करंट कहाँ से कहाँ फ्लो होगा, पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो यहाँ से जो करंट निकलेगा E M F E one से वो करंट I one निकलेगा और यहाँ से जो करंट निकलेगा ई टू से वो क्या हो जाएगा, आई टू हो जाएगा। सो देयरफॉर ये वाला जो पॉइंट हमें मिला, ये पॉइंट कौन सा है, जंक्शन पॉइंट है, राइट। अब जंक्शन पॉइंट में क्या होता है, जितना करंट आएगा उतना ही जाएगा। तो इस वाले ब्रांच से जो करंट फ्लो होगा इस करंट को हम क्या बोलेंगे, आई बोलेंगे, ठीक है। और याद रखना है इस ब्रांच से जो करंट आई फ्लो होगा वो किसके इक्वल होगा, I will be equal to I one plus I two के इक्वल होगा। तो इस तरीके से यहाँ से भी करंट क्या होगा, आई। और फिर आप देखो यहाँ पर हमें क्या मिला, जंक्शन पॉइंट। जंक्शन पॉइंट में वापस से देखो कितना करंट आ रहा था, I current आ रहा था। तो अब यहाँ पर क्या लौट जाएगा, करंट आई टू इधर लौट जाएगा और करंट I one इधर लौट जाएगा। इस तरीके से हमने करंट का डिस्ट्रीब्यूशन देख लिया। अब हम क्या करेंगे, इन पॉइंट्स को नेमिंग कर देंगे और उसके बाद फिर किरचॉफ सेकंड लॉ अप्लाई करेंगे। तो नेमिंग वापस हम दे देते हैं, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, let this point be C, इसको नाम देते हैं डी, ये पॉइंट एफ है और ये पॉइंट क्या है, जी है। नेमिंग आप अपने हिसाब से दे सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हमें लूप सेलेक्ट करने हैं और जब आप लूप सेलेक्ट करोगे तो आपको बस एक चीज़ याद रखना है कि ये वाला जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो लूप के लिए क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। तो जैसे कि मैंने क्वेश्चन नंबर टेन में आपको बताया था कि यहाँ पर जो हमें लूप सेलेक्ट करना है वो ऐसे सेलेक्ट करना है जिसके लिए ये आर वाला एक्सटर्नल रेजिस्टेंस वाला पाथ क्या हो, कॉमन हो। तो यहाँ पर टोटल दो लूप जो हम सेलेक्ट करने वाले हैं वो कौन कौन से है, देखो सबसे पहले जो लूप हम सेलेक्ट करेंगे वो होगा जी सी डी और ये हो जाएगा एफ जी। वहीं दूसरा लूप जो हम सेलेक्ट करेंगे that will be A B और ये हो जाएगा डी एफ ए, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर देखो इतने लूप कलेक्ट हो गए। अब इसके बाद नेक्स्ट आगे देखो क्या करेंगे। सबसे पहले अब हम इसमें किरचॉफ्स का लॉ अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे applying, applying Kirchhoff's first law, applying Kirchhoff's first law. तो देखो सबसे पहले हम किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ अप्लाई करेंगे, जहां पर हमें ये पता चलता है total current I is equal to क्या होता है, I one plus I two. यही तो किरचॉफ्स लॉ हमें कहता है, जितना करंट आएगा उतना करंट जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब हम अप्लाई करेंगे Kirchhoff second law and applying Kirchhoff second law, applying Kirchhoff's Second law in loop. पहला लूप देखो हम क्या ले लेते हैं, जी सी डी एफ जी, ठीक है। अब इस अब इस लूप में हमें क्या करना है, किरचॉफ का सेकंड लॉ अप्लाई करना है। तो चलो अप्लाई करते हैं। तो देखो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, आप ध्यान से देखो हमें कहाँ से कहाँ जाना है। देखो सबसे पहले हमें जी से सी की तरफ जाना है। तो जब हम जी से सी की तरफ जाएंगे तो पहले हमें बैटरी का क्या मिलेगा, पॉजिटिव टर्मिनल। तो याद रखना है कि जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं अगर उसी डायरेक्शन पर हमें ईएमएफ की पॉजिटिव टर्मिनल मिलती है तो उसकी वैल्यू को हमें नेगेटिव लेना होता है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले इसे लिखेंगे माइनस ई टू, ठीक है। उसके बाद अब हम कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, देखो वही जी से सी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अब करंट का अगर आप डायरेक्शन देखोगे तो हमारे डायरेक्शन से अपोजिट है, और ऐसे केस में हमें पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू क्या लेना होता है, पॉजिटिव। तो ये हो जाएगा आई टू are to हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सी से डी में तो कुछ भी नहीं है। जब आप डी से एफ की तरफ आओगे तो आप देखो करंट का डायरेक्शन इधर की तरफ है, लेकिन हम उसके अपोजिट में जा रहे हैं, तो वापस से पोटेंशियल क्या होगा, पॉजिटिव, और इसे लिखेंगे I R is equal to क्या हो जाएगा, ज़ीरो। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, देयरफॉर लिखना है माइनस ई टू प्लस, यहाँ पर देखो are to की जो वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है वो टू ओहम है, तो यहाँ पर मैं इसको लिखता हूँ आई टू इंटू टू, और ये हो जाएगा प्लस आई की वैल्यू किसके इक्वल है, I one plus I two के इक्वल है। जबकि यहाँ पर जो आर की वैल्यू हमें गिवन है कैपिटल आर, उसकी वैल्यू यहाँ पर कितना दिया है, इसकी वैल्यू यहाँ पर फाइव गिवन है, विच इज़ इक्वल टू यहाँ पर हम क्या लिख लेंगे, ज़ीरो। अब सबसे सिंपली हमें क्या करना है, इनकी वैल्यूज़ को पुटअप करना है। तो आप देखोगे तो ई टू की जो वैल्यू है वो टू वोल्ट है, तो यहाँ पर मैं ई टू की वैल्यू लिख लेता हूँ टू प्लस, और ये कितना हो जाएगा, टू आई टू हो जाएगा। उसके बाद देखो फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा फाइव I one, और प्लस क्या हो जाएगा five I two is equal to zero. अब हम टू को उधर भेज देंगे, जब हम टू को उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ five I one plus seven I two is equal to ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन बन गया, ठीक है। जैसे कि हम जानते हैं अगर हमें current I one I two निकालना है तो दो इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया। अब सिमिलर तरीके से जैसे हमने Kirchhoff second law in loop apply किया है जी सी डी एफ जी, इसी तरीके से हमें दूसरे लूप में भी अप्लाई करना है। देयरफॉर अब हम लिखते हैं applying Kirchhoff second law in loop, in loop applying in loop. दूसरा लूप क्या है, देखो डायग्राम में देखते हैं। यहाँ पर आप दूसरा लूप देखो A B D F A है। तो सबसे पहले हम कहाँ से कहाँ जाएंगे, ए से बी की तरफ जाएंगे। तो देखो पहले हमें क्या मिल रहा है, जब हम ए से बी की तरफ जाएंगे, अब देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए से बी की तरफ जाएंगे। तो जब ए से बी की तरफ जाएंगे तो पहले बैटरी का हमें पॉजिटिव टर्मिनल मिल रहा है, तो इसकी ई एम एफ को नेगेटिव लेना है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा माइनस ई वन, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस ई वन। उसके बाद नेक्स्ट क्या देखना है, देखो जब हम इस डायरेक्शन में जाएंगे ए से बी की तरफ में तो करंट का डायरेक्शन क्या अपोजिट, तो पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू क्या लेंगे, पॉजिटिव। तो ये हो जाएगा आपका I one are one, तो यहाँ पर हम लिखेंगे plus I one R one. उसके बाद देखो यहाँ पर बी से डी में तो कुछ भी नहीं है, लेकिन जब डी से हम एफ की तरफ आएंगे तो करंट का डायरेक्शन अपोजिट है, इसीलिए इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, पॉजिटिव। तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस आई इंटू are, ये हो जाएगा plus I into R is equal to क्या होगा, ज़ीरो, क्योंकि उसके बाद एफ से लेकर ए तक में कोई रेजिस्टेंस ई एम एफ कनेक्टेड नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लेना है by writing minus E one plus क्या हो जाएगा, ये आई वन आर वन हो जाएगा प्लस, और आई की वैल्यू तो आपको पता है किसके इक्वल है, I one plus I two के इक्वल है, into R will be equal to zero. अब हम क्या करते हैं, इन सब की वैल्यूज़ को पुटअप कर लेते हैं। तो जो E M F E one की वैल्यू मुझे गिवन है क्वेश्चन में, वो कितना दिया है, देखो E M F E one is equal to one point five, तो यहाँ पर हो जाएगा minus one point five plus, उसके बाद जो आर वन की वैल्यू गिवन है वो कितनी है, वन ओहम है, तो ये हो जाएगा I one into one plus, यहाँ पर हम I one को I one रखेंगे प्लस आई टू रखते हैं, और आर की जो वैल्यू है कैपिटल आर, उसकी वैल्यू क्या है फाइव इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ज़ीरो। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, माइनस वन पॉइंट फाइव को उधर भेज देंगे और I one into one करूँगा तो ये हो जाएगा आई, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा फाइव I one हो जाएगा प्लस उसके बाद क्या हो जाएगा, देखो फाइव इंटू आई टू करूँगा तो क्या हो जाएगा फाइव आई टू हो जाएगा, राइट, is equal to क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, इधर आके प्लस हो जाएगा। अब ये टोटल हमें वैल्यू क्या मिली, six I one plus five I two, six I one plus five I two is equal to क्या मिला वन पॉइंट फाइव। ये हमें क्या मिल गया, इक्वेशन नंबर टू मिल गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन का यूज़ करके आगे अपने फॉर्मूले को सॉल्व कर लेंगे। अब देखो हमें यहाँ पर दोनों इक्वेशन मिल गए। अब हम दोनों इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके हमें जो चाहिए I one I to की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम दोनों इक्वेशन को रखते हैं। जो हमारा सबसे पहला इक्वेशन देखो वो क्या है, देयरफॉर इसमें यहाँ पर लिख लेता हूँ five I one plus seven I two is equal to, और क्या दिया देखो यहाँ पर इज इक्वल टू टू दिया है, तो यहाँ पर टू लिख लेंगे। जबकि यहाँ पर जो वैल्यू गिवन है वो कितना दिया है, ये दिया है सिक्स I one, ठीक है, plus five I two is equal to one point five, ये हमारे पास गिवन है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो ऊपर वाला नंबर है इसको मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ सिक्स से और नीचे वाले नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। अगर मैं ऐसा करूँ तो देखो मेरा नया इक्वेशन क्या बन जाएगा, देयरफॉर फाइव सिक्स ज़ा थर्टी I one हो जाएगा, ठीक है, प्लस सिक्स सेवन जब फोर्टी टू आई टू हो जाएगा और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, राइट। जबकि नीचे वाला नंबर क्या हो जाएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी I one हो जाएगा ये, ओके। उसके बाद यहाँ पर फाइव फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव आई टू हो जाएगा। और ये जो वैल्यू है इसको हम क्या करेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव कर लेंगे और फाइव वन ज़ा फाइव टू सेवन, यानी कि इसको हम क्या लिखेंगे सेवन पॉइंट फाइव लिख लेंगे। अब हमें सिंपली इसे क्या करना है, इसको माइनस कर लेना है, माइनस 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 लगा दें। अब देखो यहाँ पर I one से I one वाला टर्म को कैंसिल कर देंगे और forty two minus twenty five करूँगा तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स सेवनटीन आई टू हो जाएगा। और यहाँ पर जब मैं ट्वेल्व में से सेवन पॉइंट फाइव को माइनस करूँगा तो मुझे लगता है इसका आंसर कितना आएगा, फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा, राइट, because seven point five और प्लस टू पॉइंट फाइव करेंगे तो टेन, तो टू पॉइंट फाइव प्लस टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। तो देयरफॉर यहाँ से मुझे बताओ आई टू की वैल्यू क्या मिल गई, आई टू की जो वैल्यू मिली वो मुझे मिली four point five by twelve मिल गई, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो ये जो हमारी आई टू की वैल्यू है, इस आई टू की वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुटअप कर देते हैं।
तो यहाँ पर देखो क्या इक्वेशन है, सिक्स आई वन, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिक्स आई वन प्लस और उसके बाद यहाँ पर क्या value है फाइव आई टू, तो फाइव इंटू और आई टू की value क्या हो जाएगी four point five upon seventeen is equal to यहाँ पर क्या लिखेंगे वन पॉइंट फाइव। अब सिंपली हमें यहाँ पर क्या करना होगा, इन वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई, तो सिक्स आई वन प्लस यहाँ पर देखो फाइव फाइव ज़ा कितना हो जाएगा twenty five balance two, five four ज़ा ट्वेंटी और टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा। तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव अपॉन क्या हो जाएगा सेवनटीन इज इक्वल टू लिखेंगे वन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट स्टेप में हम इसे क्या लिखेंगे सिक्स आई वन, ठीक है, और ये जब उधर जाएगा तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव और ये माइनस हो जाएगा twenty two point five upon seventeen. अब हमें यहाँ पर करना है इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो देखो इसे मैं लिखता हूँ one point five into seventeen minus twenty two point five, ठीक है। अब इसके बाद अपॉन में जो value आएगी वो क्या आ जाएगी सेवनटीन आ जाएगी, क्योंकि मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसे कर लिया है। अब हम क्या करते हैं फिफ्टीन से सेवनटीन को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव, तो इसे फाइव लिखेंगे, बैलेंस टेन, फिफ्टीन वन जा क्या होता है फिफ्टीन प्लस टेन ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव और माइनस क्या है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है, राइट, क्या है माइनस ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और अपॉन में यहाँ पर क्या आ जाएगा सेवनटीन आ जाएगा, ठीक है। तो अपॉन में सेवनटीन आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, देखो twenty five point five minus twenty two point five करेंगे तो आंसर क्या मिलेगा थ्री मिलेगा। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ इसे देयरफॉर देखो अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे, ये हो जाएगा six I one is equal to twenty five point five minus twenty two point five करूँगा तो आंसर कितना मिलेगा, ये हो जाएगा थ्री अपॉन सेवनटीन हो जाएगा, ठीक है। देयरफॉर अब फर्दर अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो इसे क्या लिख सकता हूँ, I one is equal to ये हो जाएगा three by seventeen into six, क्या हो जाएगा three by seventeen into six, यानी कि अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो मैं लिख सकता हूँ I one is equal to और ये हो जाएगा, अगर कट करें तो ये क्या हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अच्छा one by two into seventeen है, क्या बचा फिर ये वन बाई टू इंटू क्या लिख सकता हूँ वन बाई सेवनटीन, इसे मैंने सेपरेट कर लिया। देखो क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर आप लिखोगे one upon seventeen into two लिखोगे, तो मैंने दोनों को अलग अलग कर लिया। ऐसा मैंने क्यों किया ध्यान से सुनो, क्योंकि I one is equal to one by two को मैं क्या लिख सकता हूँ जीरो पॉइंट फाइव और अपॉन क्या हो गया ये सेवनटीन, तो ये मुझे किसकी value मिल गई I one की value. तो देखो मुझे आई टू की value कितनी मिली थी फोर पॉइंट फाइव मिली थी और I one की value क्या मिल गई zero point five by seventeen, क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर यहाँ पर सेम रहेगा तो हम आसानी से इसे क्या कर लेंगे ऐड कर लेंगे। तो आई का फॉर्मूला क्या है I one plus I two. अब देखो आई की value हमें क्या मिली जीरो पॉइंट, आई की value है zero point five upon seventeen I one की value, और जो आई टू की value है वो कितनी है four point five upon seventeen. अब यहाँ पर सिंस डिनोमिनेटर सेम है तो ऊपर न्यूमरेटर की value ऐड हो जाएंगी, तो zero point five plus four point five करूँगा तो क्या आ जाएगा फाइव और नीचे क्या हो जाएगा सेवनटीन। ये हमें टोटल करंट I मिल गया which is equal to five by seventeen. तो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर टेन देखा था, सिमिलर टाइप का क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बस इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़्यादा है as compare to question number ten.
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन अक्टूबर 2021 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। The EMF of a cell is balanced by the length of 320 centimetre of the potentiometer wire. तो बेसिकली यहाँ पर हमें बैलेंसिंग लेंथ दिया है और इसकी वैल्यू गिवन है 320 सेंटीमीटर, तो लिख लेते हैं 320 सेंटीमीटर। और आगे क्या बोला है, when a cell is shunted by a resistance of 50 ohm, तो हमें यहाँ पर शंटेड रेजिस्टेंस आर की वैल्यू गिवन है which is equal to 50 ohm. और केस याद रखना है कि पोटेंशियोमीटर की बात हो रही है। तो when the cell is shunted by a resistance of 50 ohm, the balancing length is reduced by 20 centimeter. यानी कि जो इनिशियल हमें लेंथ दिया था ये मान लेते हैं L1 है, और फिर इसका जो बैलेंसिंग लेंथ है वो 20 सेंटीमीटर से रिड्यूस हो गया। तो इसका मतलब है फिर बैलेंसिंग लेंथ कितना हुआ, 320 minus 20 which is equal to 300 centimetre. और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, find the internal resistance of the cell. तो काफ़ी सिंपल सा यहाँ पर क्वेश्चन हमें गिवन है। इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल का हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है, internal resistance of cell small r is equal to capital R in the bracket L one minus L two, L one minus L two upon L two. ठीक है, बस ये फॉर्मूला हमें यहाँ पर रख के इसे सॉल्व कर लेना है। So therefore small r is equal to R की वैल्यू कितनी गिवन है, 50 ओम, एल वन की जो वैल्यू है वो है 320, एल टू की वैल्यू है 300 और अपॉन में यहाँ पर एल टू की वैल्यू क्या हो जाएगी 300। ठीक है, तो 320 में से 300 को माइनस कर दूंगा तो देखो आर इज इक्वल टू क्या आ जाएगा 50 इंटू, और ये बेसिकली यहाँ पर बचेगा 20 अपॉन क्या हो जाएगा 300। तो एक ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, एक ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, राइट। अच्छा, फाइव टू ज़ा कितना होता है, 10 होता है, तो ये हो जाएगा टेन बाई थ्री। और हमें पता है अगर 10 से 3 को डिवाइड करेंगे तो इसका answer 3.33 and so on होगा, यानी कि बार बार रिपीट होगा, तो हम 3.33 आंसर लिख लेते हैं। This is the internal resistance of the cell when the cell is shunted by a resistance of 50 ohm. तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था ये, ठीक है, 2 मार्क्स के लिए पूछा गया था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2020 में पूछा गया था, 2020 में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। Two resistances X and Y in the two gaps of a metre bridge gives a null point dividing the wire in the ratio of two by three. तो बेसिकली जैसे कि हम जानते हैं कि मीटर ब्रिज एक्सपेरिमेंट में दो गैप होते हैं, एक होता है लेफ्ट गैप, एक होता है राइट गैप, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों गैप का हमें रेजिस्टेंस दिया है। तो लेफ्ट गैप का जो यहाँ पर रेजिस्टेंस है वो मान लेते हैं एक्स है और वाई गैप का जो रेजिस्टेंस है वो क्या है, तो मान लेते हैं कि लेफ्ट गैप का जो रेजिस्टेंस है वो एक्स है और राइट गैप का जो रेजिस्टेंस है वो वाई है। तो एक्स अपॉन वाई का यहाँ पर हमें रेशियो गिवन है which is equal to two by three. क्या दिया है, टू बाई थ्री।
आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, if each resistance is increase by thirty ohm, तो अगर हम हर एक के रेजिस्टेंस को थर्टी ओहम से इंक्रीज कर देते हैं तो इसका ये मतलब हो जाएगा कि अगर मैं मान लूँ x dash upon y dash जो नया रेजिस्टेंस है, इसकी वैल्यू हम किससे इंक्रीज कर देंगे, we will increase by the, we will increase by the कितना यहाँ पर दिया है थर्टी ओहम, यानी कि मैं बोल सकता हूँ एक्स प्लस थर्टी और नीचे क्या हो जाएगा वाई प्लस थर्टी। तो वापस एक बार क्वेश्चन समझ लेते हैं। सबसे पहले हमें दिया था कि two resistances x and y in the two gaps of a metre bridge are in the ratio of two is to three, ठीक है। उसके बाद बोला है कि अगर हम हर एक रेजिस्टेंस की वैल्यू को थर्टी ओहम से बढ़ा देंगे तो जो उसका नल पॉइंट हमें मिल रहा है वो रे-, किसके रेशियो में मिल रहा है, फाइव इज टू सिक्स के रेशियो में मिल रहा है। नल पॉइंट कितना मिल रहा है, फाइव इज टू सिक्स के रेशियो मिल रहा है। मतलब अब ये बढ़ाने के बाद इसका नल पॉइंट क्या हो जाएगा, फाइव बाई सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो x अपॉन वाई की वैल्यू टू बाई थ्री थी और आप ऐसा अज्यूम कर सकते हो कि x dash upon y dash की वैल्यू क्या है, फाइव बाई सिक्स है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर x और y की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, x एंड y की वैल्यू को निकालना है। तो बहुत सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, ध्यान से सुनो। ये जो इक्वेशन हमें यहाँ पर दिया है, ये इक्वेशन को हम लिख लेंगे, इसी इक्वेशन के बेसिस पर हम x और y की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो जिस तरह से मैं आपको करा रहा हूँ ये ठीक आप उसी तरीके से ध्यान देना, इसे बड़े आसानी से हम इसे कैलकुलेट कर लेंगे और एक्स आई वाई की वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो वैल्यू आपको दिख रही है ना, x upon y is equal to two by three, तो अगर मैं इसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि three x will be equal to क्या आ जाएगा, टू वाई। और अब हमें क्या करना है, ये वाला जो हमारा इक्वेशन है इसको हम नीचे लिख लेंगे। तो क्या है ये, x plus thirty upon y plus thirty is equal to five by six, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो नेक्स्ट स्टेप में हम जानते हैं कि यहाँ पर x की वैल्यू क्या हो जाएगी। देखो x की वैल्यू तो मैं निकाल सकता हूँ ना, देयरफॉर अगर मैं आपसे x पूछूँ तो आप क्या बोलोगे, टू वाई बाई थ्री होगी। x की वैल्यू क्या होगी, टू वाई बाई थ्री। तो यहाँ पर हम इसे सिंपली क्या करेंगे, इसको मैं इस तरीके से लिख लेता हूँ। सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस थर्टी, क्या हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस थर्टी, और ये हो जाएगा फाइव वाई प्लस क्या हो जाएगा थर्टी। तो पहले हम इस पूरे इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं, फिर लास्ट में हम x की वैल्यू को रख देंगे। तो अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो जाएगा six x plus one eighty, है ना, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा five y plus one fifty हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सिस्टम में क्या करेंगे, ध्यान से सुनो, मैं इसको लिख लेता हूँ six x minus five y is equal to one eighty को अगर मैं इधर भेजूंगा तो क्या बचेगा, ये बचेगा माइनस थर्टी बचेगा, क्या बचेगा माइनस थर्टी। अब मैं नेक्स्ट सिस्टम में क्या करूँगा, सिक्स एक्स की वैल्यू ऑलरेडी मैंने निकाली है, कितनी एक्स की value two y by three, तो यहाँ पर क्या रख देंगे टू वाई बाई थ्री रख देंगे, माइनस क्या है five y is equal to minus thirty, ठीक है।
नेक्स्ट सिस्टम में आपको पता है कि थ्री टू ज़ा, तो टू टू ज़ा कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा four y minus five y is equal to minus thirty. तो four y minus five y करूँगा तो आंसर मुझे वन वाई मिलेगा, मतलब वाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, minus thirty, minus minus cancel, तो वाई की वैल्यू क्या मिल जाएगी, थर्टी ओहम मिल जाएगी। ठीक है, तो मुझे वाई की वैल्यू मिल गई यहाँ पर, यानी कि मुझे बेसिकली राइट हैंड साइड का जो गैप था उसका रेजिस्टेंस मिल गया है, जो नया रेजिस्टेंस है वो क्या है, थर्टी। अब सिंस मुझे y की वैल्यू मिल गई है तो बहुत आसानी से मैं x निकाल लूँगा। ठीक है, x देखो यहाँ पर क्या था हमारा इक्वेशन, हमारा इक्वेशन था x is equal to two y by three. तो अब देखो x की वैल्यू हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि हमें y की वैल्यू पता है, तो टू इंटू वाई की वैल्यू क्या है, थर्टी डिवाइडेड बाई थ्री कर दूंगा तो थ्री टेन जा, और अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूँ तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी ओहम। ठीक है, तो इस तरीके से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हमें यहाँ पर सॉल्व करना है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2019 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। Find the total current I flowing through the following circuit. तो बेसिकली यहाँ पर हमें सर्किट गिवन है और इस सर्किट के रेस्पेक्ट में हमें बताना है कि टोटल कितना करंट फ्लो हो रहा होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, देखो डायग्राम तो ऑलरेडी यहाँ पर गिवन है, मैं यहाँ पर वैल्यूज़ को लिख लेता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर दो रेजिस्टेंस दिख रहे हैं, तो मैं यहाँ पर रेजिस्टेंस आर वन वैल्यू लिख लेता हूँ जिसकी वैल्यू क्या है एट ओहम, और आर टू की जो वैल्यू है वो भी कितनी है एट ओहम। और ये कैसे कनेक्टेड है, दे आर पैरेलल, और ये कैसे कनेक्टेड है, they are connected in parallel. तो सबसे पहले यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा कि इन दोनों के पैरेलल रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल लेते हैं, यानी वन अपॉन आर पी का फॉर्मूला हम जानते हैं क्या होता है, one upon R one plus one upon क्या होता है आर टू। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे बताओ ये क्या हो जाएगा, one by eight plus one by eight करूँगा तो आंसर क्या आ जाएगा, टू बाई एट यानी कि वन बाई फोर हो जाएगा। तो देयरफॉर यहाँ से मुझे जो आर पी की वैल्यू मिलेगी वो क्या मिल जाएगी, फोर ओहम मिल गया। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर जो रेजिस्टेंस आर पी मिला वो कितना मिला, फोर ओहम। उसके बाद क्वेश्चन में यहाँ पर जो मुझे ई एम एफ की वैल्यू गिवन है वो कितना दिया है, फाइव वोल्ट दिया है, तो फाइव वोल्ट लिख लेता हूँ। और जो इंटरनल रेजिस्टेंस मुझे गिवन है वो कितना दिया है, वन ओहम दिया है। तो मुझे ये पता करना था कि इस सर्किट से टोटल कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो मुझे करंट I निकालना है। अब फॉर्मूला एकदम सिंपल है, हम जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है। देखो आपने पढ़ा है V is equal to क्या होता है, I R होता है। तो उसी तरीके से E is equal to क्या हो जाएगा, I R. हमने वोल्टेज को ई एम एफ से रिप्लेस कर दिया, बस आप यहाँ पर ये वैल्यू रख दो। अच्छा, यहाँ पर आर का मतलब क्या है, टोटल रेजिस्टेंस। तो पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, E is equal to क्या हो जाएगा, I into are. तो जो आर है बेसिकली इसे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, total resistance will be equal to R P plus small R. ठीक है, देखो सर्किट में जो जितना भी रेजिस्टेंस लगा है सारे रेजिस्टेंस को ऐड कर लेना है। तो एक तो हमारा रेजिस्टेंस पैरेलल की वैल्यू मिल गई फोर ओहम और इंटरनल रेजिस्टेंस लगा है वन ओहम, तो फोर प्लस वन कितना हो जाएगा, फाइव। तो therefore E is equal to I और यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या है, फोर प्लस वन, तो टोटल यहाँ पर ई एम एफ की वैल्यू कितना गिवन था, फाइव इज इक्वल टू, और फोर प्लस वन क्या हो जाएगा, फाइव आई, तो देयरफॉर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, that is five upon five, यानी कि अगर मैं कट करूँगा तो देयरफॉर करंट का इक्वेशन मिल जाएगा वन एम्पियर। ठीक है, तो इस तरीके से बड़े आसानी से हमें क्वेश्चन मिल जाएगा। तो देखो कोई भी सर्किट से रिलेटेड क्वेश्चन हो और उसने अगर टोटल करंट पूछा है तो आप ये फॉर्मूला याद रखना, V is equal to I R या E is equal to I R. और फिर आपको ये देखना है कि उस पूरे सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस कितना है, उस सारे रेजिस्टेंस को आपको यहाँ पर क्या करना है, ऐड कर देना है। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था और देखो तीन मार्क्स के लिए पूछा था, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। ऐसे क्वेश्चन आते रहेंगे तो हमें ज़्यादा आसानी होगी मार्क्स गेन करने में, है ना। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये मार्च 2019 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं इस वाले क्वेश्चन में क्या गिवन है। तो यहाँ पर दिया हुआ ना, resistance of five ohm is connected across the cell, its potential difference is balanced by 150 centimetre. तो सबसे पहले बोला है कि जब रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, रेजिस्टेंस की वैल्यू जब फाइव ओहम है, जब रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइव ओहम है तो उसका जो बैलेंसिंग लेंथ है, बैलेंसिंग लेंथ मान लो एल जो है, ठीक है, ये कितना गिवन है 150 सेंटीमीटर, तो लिख लेते हैं 150 सेंटीमीटर। और आगे क्या बोला है, when resistance of ten ohm, तो जब उसका रेजिस्टेंस कितना है टेन ओहम है, तो इसका यहाँ पर जो हमें बैलेंसिंग लेंथ गिवन है आगे वो कितना दिया है 175 सेंटीमीटर, तो इसका बैलेंसिंग लेंथ है 175 सेंटीमीटर। तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं कि इसे रेजिस्टेंस वन मान लेता हूँ, इसे रेजिस्टेंस टू मान लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर जो तुम्हें लेंथ दिख रही है, ठीक है, ये यहाँ पर जो लेंथ है इसको हमें वन और टू कंसिडर अभी नहीं करना है, ठीक है, देखेंगे आगे सिचुएशन क्वेश्चन में क्या है और फिर आगे देखते हैं इसे क्या करेंगे। आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, find the balancing length when the cell is open circuit, find the balancing length when the cell is open circuit. तो भाई जब सेल ओपन रहा होगा, सर्किट ओपन रहा होगा, तब उसका बैलेंसिंग लेंथ कितना था रहा होगा, एल वन रहा होगा, ठीक है। तो बेसिकली देखा जाए तो एक तरीके से ये हमें क्या दिया है, ये हमें फाइनल बैलेंसिंग लेंथ दिया है। क्या दिया है, फाइनल बैलेंसिंग लेंथ। यानी कि जब मैंने रेजिस्टेंस लगाया फाइव ओहम का तो मुझे फाइनल बैलेंसिंग लेंथ मिला 150 सेंटीमीटर का, और जब मैंने रेजिस्टेंस लगाया टेन ओहम का तो मुझे फाइनल बैलेंसिंग लेंथ मिला 175 सेंटीमीटर का। तो मुझे ये बताना है कि जब सर्किट ओपन था तो उसका बैलेंसिंग लेंथ क्या था, मतलब मुझे एल वन निकालना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो सकता है, इसके लिए ध्यान से समझना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और साथ ही साथ में इस क्वेश्चन में बोला है इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना। तो ये जो बेसिकली अगर पूरा प्रोसेस देखा जाए तो ये internal resistance of the cell का है, पोटेंशियोमीटर एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन है।
तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसका फॉर्मूला यूज़ करना है। स्मॉल are is equal क्या होता है, R in the bracket L one minus L two upon क्या होता है, अपॉन एल टू होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर दो इक्वेशन हमारे लिए बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, दो इक्वेशन। और दोनों इक्वेशन को हमें यहाँ पर क्या करना है, कंपेयर कर देना है, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, ध्यान से सुनो। इसको मैं क्या करता हूँ, ये जो फॉर्मूला है हमारा, इस फॉर्मूले को हम यूज़ करते हुए पहले तो इसे हम डबल टाइम्स यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है। यानी इक्वेट करके आगे हमें इसे सॉल्व करना है, क्योंकि जब हम इक्वेट करके सॉल्व करेंगे तो हमें दोनों का एक कॉमन बैलेंसिंग लेंथ मिल जाएगा, ठीक है, इनिशियल बैलेंसिंग लेंथ। तो यहाँ पर देखो क्या करना है, सबसे पहले मैं यहाँ पर रखता हूँ आर वन और in the bracket L one minus L two upon क्या हो जाएगा, अपॉन हो जाएगा एल टू, तो एल टू हो जाएगा। और यहाँ पर क्या आ जाएगा, are to और L one minus L two upon L two, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रख दिया, एल टू। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इनकी वैल्यू को रख देना है। तो आर वन की जो वैल्यू थी वो फाइव था, एल वन मुझे पता नहीं है, और एल टू पहले कितना था, एल टू की वैल्यू वन फिफ्टी सेंटीमीटर थी जब मैंने फाइव ओम का रेजिस्टेंस यूज़ किया था, तो वन फिफ्टी अपॉन में भी यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन फिफ्टी। और are to की जो वैल्यू है वो क्या है, टेन है, इसका बैलेंसिंग लेंथ वही इनिशियल एल वन होगा, और फाइनल बैलेंसिंग लेंथ मुझे मिला टेन ओम के रेजिस्टेंस पर, वो कितना है वन सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पर वन सेवेंटी फाइव लिख लेंगे डिवाइडेड बाई वन सेवेंटी फाइव। अब नेक्स्ट स्टेप में देखो हम क्या करेंगे, फाइव से अगर इसे मैं कट करूँ तो ये टू हो जाएगा, तो देयरफॉर ये क्या हो जाएगा, L one minus one fifty upon क्या हो जाएगा one fifty is equal to two times of L one minus, अच्छा वन सेवेंटी फाइव टू ज़ा कितना होगा, तो वन सेवेंटी फाइव टू ज़ा हो जाएगा थ्री फिफ्टी हो जाएगा, कितना हो जाएगा थ्री फिफ्टी, और अपॉन में यहाँ पर क्या आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले मैं फाइव से ट्वेंटी फाइव से कट कर देता हूँ, तो ट्वेंटी फाइव सिक्स जा और ट्वेंटी फाइव सेवन जा, और फिर हम इसे क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। <clears throat> तो seven in the bracket L one minus क्या हो जाएगा one fifty is equal to six, और ये क्या हो जाएगा two L one minus three fifty, ठीक है। नेक्स्ट सिस्टम में इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो देयरफॉर क्या हो जाएगा seven L one minus seven zero जा जीरो, सेवन फाइव जा thirty five, balance three, seven one जा सेवन थ्री कितना हो जाएगा टेन is equal to six to जा ट्वेल्व एल वन। तो अब हम सिक्स से इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स फाइव जा थर्टी का जीरो, बैलेंस थ्री, सिक्स थ्री जा एटीन, थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट सिस्टम में क्या करेंगे, एल वन एल वन को एक तरफ, तो ये seven L one minus twelve L one is equal to number को एक तरफ, तो minus two one double zero, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। तो therefore seven L one minus twelve L one करूँगा तो क्या मिलेगा माइनस फाइव एल वन, और 2100 में 1050 जाएगा तो इतना ही बचेगा, 1050 बचेगा, खाली माइनस आ जाएगा, ठीक है। अब माइनस माइनस दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा तो फाइव एल वन की जो value है वो क्या हो जाएगी, 1050। तो देयरफॉर मुझे बताओ एल वन की जो value है वो क्या आप लिखोगे, 1050 अपॉन फाइव लिखोगे। अब 5 से आप इसे क्या करो, डिवाइड कर लो, तो एल वन की जो value मिलेगी that is 210। क्या मिलेगा, 210। तो ये जो 210 सेंटीमीटर हमें मिला ये क्या है, इनिशियल बैलेंसिंग लेंथ है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर देना है। अच्छा, अब इसमें एक और चीज़ पूछा था, वो था इंटरनल रेजिस्टेंस। तो एक बार मैं वापस से क्वेश्चन एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो क्या दिया था क्वेश्चन में, दिया था कि जब हमने 5 ओम का रेजिस्टेंस यूज़ किया तो हमें बैलेंसिंग लेंथ 150 सेंटीमीटर मिला, और जब हमने 10 ओम का रेजिस्टेंस यूज़ किया तो हमें बैलेंसिंग लेंथ 175 सेंटीमीटर का मिला। तो हमें जो बैलेंसिंग लेंथ निकालना था वो कब का निकालना था, जब सर्किट ओपन हो, जब सर्किट ओपन हो। अच्छा, अगर इसी क्वेश्चन में बोल देता कि जब सर्किट क्लोज्ड है तो बात अलग हो जाती, ठीक है। तो ओपन सर्किट का बैलेंसिंग लेंथ एल वन मान लिया जाएगा। तो हमें इंटरनल रेजिस्टेंस के दो इक्वेशन बनाने हैं, दोनों को साइमल्टेनियसली कंपेयर करके सॉल्व करना है, और फाइनली हमें यहाँ पर बैलेंसिंग लेंथ मिल गया 210 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर हमें इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना है, तो इंटरनल रेजिस्टेंस आप अब किसी भी इक्वेशन से निकाल सकते हो। फॉर्मूला हो जाएगा R in the bracket L one minus L two upon, upon क्या हो जाएगा एल टू, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे आर वन वाला ले लेता हूँ, आप चाहिए तो are to से भी निकालोगे, उससे भी वही आंसर आ जाएगा। आर वन की value 5 है, एल वन की value है 210, और एल टू की जो value है वो क्या है, एल टू की value है 150 अपॉन क्या हो जाएगा 150। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, देयरफॉर लिखोगे are is equal to ये हो जाएगा 5, 210 में से अगर 150 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा बताओ, ये आ जाएगा आपका 60 अपॉन क्या है 150, है ना, 0 0 कैंसल, 5 3 जा, और therefore R is equal to क्या मिला यहाँ पर सिक्स बाई थ्री मिला। अगर मैं इसे कट कर दूं तो आंसर मुझे मिल जाएगा which is equal to 2 ohm मिलेगा। This is the internal resistance of the cell. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2018 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। In a potentiometer the balancing length of the wire is found to be 2.5 metre. तो बैलेंसिंग लेंथ हमें दिया है, मान लेते हैं एल की value गिवन है 2.5 मीटर दिया है, ठीक है। For a cell of E M F 1.5 volt, यानी कि ये बैलेंसिंग लेंथ तब मिला जब हमने ई एम एफ कितना वोल्ट का यूज़ किया है, which is equal to 1.5 volt. तो यहाँ पर लिख लेते हैं 1.5 वोल्ट। तो 1.5 वोल्ट का ई एम एफ यूज़ करने पर हमें बैलेंसिंग लेंथ 2.5 मीटर मिला।
आगे क्या बोला है, find the balancing length of the wire for another cell. तो मान लेते हैं कि initial case L one E M F E one है और अब हमें बैलेंसिंग लेंथ एल टू ढूंढना है जिसका जो ई एम एफ है वो हमें यहाँ पर गिवन है which is equal to one point two volt, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। उसने बोला है कि जब हमने बैटरी 1.5 वोल्ट की यूज़ की तो हमें बैलेंसिंग लेंथ 2.5 मीटर मिला, तो अब बताओ कि जब हम 1.2 वोल्ट की बैटरी यूज़ करेंगे तो इसका बैलेंसिंग लेंथ क्या मिलेगा। तो देखो बेसिकली हमने ये टॉपिक पढ़ा है that is related to to compare the E M F of the cell, और इसका फॉर्मूला बहुत सिंपल होता है, that is E one by E two is equal to L one by L two होता है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर मुझे निकालना क्या है एल टू, तो सबसे पहले मैं इसे इस तरीके से लिख लेता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँगा तो क्या हो जाएगा L two is equal to ये हो जाएगा हमारा L one into E two by E one, क्या हो जाएगा L two is equal to L one into E two by E one. अब हम यहाँ पर इसकी वैल्यू रख देते हैं, आप चाहिए तो इसमें पहले से वैल्यू रख के सॉल्व कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। एल वन की वैल्यू टू पॉइंट फाइव है, ई वन की जो वैल्यू है वो वन पॉइंट फाइव है, और जो सॉरी ई टू की जो वैल्यू है यहाँ पर वो कितनी है वन पॉइंट टू है, तो पहले वन पॉइंट टू रख देते हैं, और जो इसकी वैल्यू है ई वन की वैल्यू वो वन पॉइंट फाइव है। अब आप देखो यहाँ से पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा, तो एल टू की वैल्यू को मैं twenty five into one point two लिख सकता हूँ, और अपॉन में क्या हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा। तो नीचे ऊपर से मैंने एक एक पॉइंट शिफ्ट कर लिया, फाइव से कट करूँगा तो थ्री और ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, therefore L two is equal to five into one point two divided by क्या है थ्री। तो अब थ्री फोर ज़ा कितना होता है ट्वेल्व, तो ये ज़ीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। तो देयरफॉर जो मुझे एल टू की वैल्यू मिलेगी that will be equal to five into zero point four, यानी कि फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है, और अगर मैं डिजिट को यहाँ पर शिफ्ट कर दूँ तो ये बेसिकली मुझे मिल जाएगा टू मीटर। तो इस तरीके से हमें इसका बैलेंसिंग लेंथ निकालना था, तो ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2017 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। When a resistance of 12 ohm is connected across a cell, its terminal potential difference is balanced by 120 centimeter. तो बेसिकली यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस दिया है कि जब रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है 12 ओहम है, राइट। जब रेजिस्टेंस की वैल्यू 12 ओहम है तो उसका जो बैलेंसिंग लेंथ है वो हमें यहाँ पर गिवन है, जिसकी वैल्यू कितनी दी है, बैलेंसिंग लेंथ यहाँ पर हमें गिवन है 120 सेंटीमीटर, तो 120 सेंटीमीटर, ओके।
आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, when the resistance of 18 ohm, resistance of 18 ohm मतलब कि पहले जो रेजिस्टेंस दिया था वो कितना दिया था हमें 12 ओहम का, और अब जो रेजिस्टेंस हमें गिवन है वो कितना दिया है 18 ओहम का। तो यहाँ पर क्या बोला है, when a resistance of 18 ohm is connected across the same cell the balancing length is 150 centimetre. तो अब जो इसका बैलेंसिंग लेंथ है वो कितना है, 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। हमें फाइंड क्या करने को बोला है, find the balancing length when the cell is in open circuit. तो हमें बैलेंसिंग लेंथ निकालना है जब सेल कहाँ पर हो, ओपन सर्किट में हो। तो बेसिकली ये जो मैंने एक क्वेश्चन के पहले जो क्वेश्चन करा था सिमिलर क्वेश्चन है, सिर्फ वैल्यूज यहाँ पर चेंज की गई है। तो ओपन सर्किट के केस में जो हमारा बैलेंसिंग लेंथ है उसे हम यहाँ पर एल वन से डिनोट करेंगे। किससे डिनोट करेंगे, एल वन से, ठीक है। तो ये दोनों है क्या है, फाइनल बैलेंसिंग लेंथ है। यानी जब रेजिस्टेंस आर वन की वैल्यू ट्वेल्व ओहम है तो उसका बैलेंसिंग लेंथ 120 सेंटीमीटर है, और जब रेजिस्टेंस are to की वैल्यू 18 ओहम है तो उसका फाइनल बैलेंसिंग लेंथ 150 सेंटीमीटर है। तो हमें दोनों का इनिशियल लेंथ एल वन निकालना है। और और क्या बोला है, ऑल्सो और क्या बोला है, also calculate the internal resistance of the cell. तो हमें साथ ही साथ में इंटरनल रेजिस्टेंस भी कैलकुलेट करना है। तो अब इसमें ज़्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, सीधा वैल्यू रख के सॉल्व कर देता हूं, क्योंकि ऑलरेडी ये मैंने क्वेश्चन अभी कराया था आपको। तो अब देखो, इसके लिए सबसे पहले आपको इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला देखना है। इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है R in the bracket L one minus L two upon क्या होता है एल टू, ठीक है। तो बस इस फॉर्मूले का हमें यूज़ करना है। तो हम दो इक्वेशन बनाएंगे, एक आर वन के लिए और एक are to के लिए, और साइमल्टेनियसली सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो देयरफॉर सबसे पहले यहाँ पर हो जाएगा R one in the bracket L one minus L two upon क्या हो जाएगा L two is equal to, यहाँ पर क्या हो जाएगा R two in the bracket L one minus L two upon क्या हो जाएगा एल टू, ठीक है। अब इनकी वैल्यू रख देते हैं। देयरफॉर आर वन की जो वैल्यू मुझे थी वो कितनी थी ट्वेल्व, एल वन की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, और एल टू की वैल्यू इनिशियल कितनी थी वन ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। अपॉन क्या हो जाएगा one twenty centimetre is equal to R two की वैल्यू है एटीन ओहम, एल वन को एज it is रखेंगे, और जो एल टू है हमारा दैट is 150 centimetre, तो 150 सेंटीमीटर और अपॉन में भी क्या आ जाएगा 150 सेंटीमीटर, ठीक है। अब सबसे पहला स्टेप में क्या करना है आपको कि इसे कट कर लेना है। तो ये सिक्स से कट करूंगा तो टू हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। और अब हमें यहाँ पर क्या करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से करने से पहले हम टू को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये टू एल वन हो जाएगा माइनस टू फोर्टी हो जाएगा is equal to three L one और माइनस फोर फिफ्टी, ठीक है। अपॉन में यहाँ पर क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी और यहाँ पर भी अपॉन में क्या आ जाएगा वन फिफ्टी आ जाएगा। तो देखो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो ये क्या हो गया कैंसिल हो गया। और हम इसे और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसे ट्वेल्व को थ्री और इसे हम और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसे ट्वेल्व को मैं थ्री से कट कर दूँ तो फोर टाइम्स जाएगा ट्वेल्व को। तो देयरफॉर अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँगा तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा five in the bracket two L one minus of two forty is equal to ये हो जाएगा four in the bracket three L one minus of four fifty, ठीक है। तो अब अगर इसे मैं अंदर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके, तो इसे अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा, this will be equal to ten L one minus of, और टू फोर्टी को फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा, twelve hundred is equal to four three ज़ा ट्वेल्व एल वन, राइट, और माइनस इसके बाद फोर जीरो ज़ा जीरो, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो जीरो बैलेंस टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, टू कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एल वन वाले टर्म को एक तरफ, तो ये टेन एल वन, तो ten L one minus of twelve L one will be equal to ये हो जाएगा एटीन हंड्रेड माइनस का एटीन हंड्रेड, और ये इधर जाएगा तो प्लस क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। तो देयरफॉर यहाँ से क्या बचेगा, minus two L one will be equal to minus six hundred, minus minus cancel, so therefore L one की जो वैल्यू मुझे मिलेगी that will be six hundred divided by two. तो सिक्स हंड्रेड को अगर मैं टू से डिवाइड करूँ तो फाइनल लेंथ जो मुझे मिलेगा that will be equal to ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है, और इसका यूनिट हम लिख लेंगे सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमें इनिशियल बैलेंस लेंथ मिल गया when the circuit is open, ठीक है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस भी निकालना था, तो अब आसानी से निकाल लेंगे। इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर की वैल्यू क्या है, capital R in the bracket L one minus L two upon क्या है, एल टू है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं कि आप दोनों में से किसी इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते हो, आइदर यहाँ पर आर वन की वैल्यू पुटअप करके सॉल्व कर लो या are to की वैल्यू। तो आर वन की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व है, एल वन की वैल्यू मुझे थ्री हंड्रेड मिली, और वहीं जो एल टू की वैल्यू है, सॉरी वो इसके केस में क्या थी, वन ट्वेंटी, ठीक है। अपॉन में यहाँ पर क्या आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा वन ट्वेंटी। तो अब यहाँ पर सिंपली आपको क्या करना है, therefore R is equal to three hundred में से वन ट्वेंटी को माइनस कर दो तो ये वन एटी आ जाएगा। तो twelve into one eighty upon क्या है, वन ट्वेंटी। तो यहाँ से देखो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ट्वेल्व से twelve cancel, so therefore small R की जो वैल्यू मुझे मिली दैट इज एटीन ओहम। कितना मिला, eighteen ohm is the internal resistance. उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2017 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। An unknown resistance is placed in the left gap and the resistance of 50 ohm is placed in the right gap. तो मान लेते हैं कि लेफ्ट गैप पे जो अननोन रेजिस्टेंस है वो कितना है, एक्स है, और राइट गैप पे जो रेजिस्टेंस यहाँ पर गिवन है वो कितना दिया है, 50 ओहम दिया है, ठीक है, ओके।
यानी मीटर ब्रिज एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन है कि जो लेफ्ट गैप का रेजिस्टेंस है वो अननोन है, तो उसे मैंने एक्स मान लिया, और राइट गैप में जो रेजिस्टेंस हमें गिवन है उसकी वैल्यू 50 ओहम दिया है। और आगे क्या बोला है, the null point is obtained at 40 centimetre from the left. तो 40 सेंटीमीटर फ्रॉम द लेफ्ट मतलब ये हमें एल वन की वैल्यू दिया है, है ना। तो एल वन की वैल्यू कितना दिया है, 40 सेंटीमीटर। तो अगर एल वन की वैल्यू 40 सेंटीमीटर है तो ऑटोमेटिकली एल टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, 100 minus 40 will be equal to 60 centimetre. तो अब हमें देखो अननोन रेजिस्टेंस एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो फॉर्मूला एकदम सिंपल है, that is X by R is equal to is equal to L one by L two. तो देयरफॉर मुझे निकालना एक्स है, तो एक्स को इधर रखता हूँ, आर को उधर भेज देता हूँ, तो ये हो जाएगा R L one by L two. अब मैं इनकी वैल्यू को पुटअप कर देता हूँ, तो therefore X is equal to R की जो वैल्यू मुझे गिवन है वो 50 दिया है, वहीं एल वन की जो वैल्यू गिवन है वो कितना है 40, और एल टू की वैल्यू कितना है 60। तो ये 0 से 0 क्या हो जाएगा कैंसिल, और देयरफॉर यहाँ से मुझे बताओ फाइव फोर जा क्या हो जाएगा 20, मतलब 200 डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा 6। इसे अगर मैं चाहिए तो लिख सकता हूँ x is equal to hundred by three लिख सकता हूँ, और आपको पता है देयरफॉर हंड्रेड बाई थ्री का मतलब क्या हो जाएगा कि 3 से डिवाइड करूँगा तो 33.33 ये रिपीट होगा। So this is the resistance connected in the left gap of a metre bridge. ठीक है, तो मीटर ब्रिज से रिलेटेड क्वेश्चन कभी भी आए तो आपको यही पैटर्न यूज़ करना है। ठीक है, क्योंकि एक वहाँ पर इस तरीके से होगा, ये एक्स है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2016 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या गिवन है। A potentiometer wire has a length of 2 metre. तो बेसिकली यहाँ पर हमें पोटेंशियोमीटर वायर का लेंथ दिया है, तो मान लेते हैं कि एल की वैल्यू कितनी है, 2 मीटर है। ठीक है, और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, and the resistance of 10 ohm, और जो रेजिस्टेंस गिवन है वो हमें कितना दिया है, 10 ओहम। तो लिख लेते हैं R is equal to 10 ohm. Okay, it is connected in series with a resistance of 990 ohm. तो बेसिकली एक और यहाँ पर रेजिस्टेंस दिया है, तो ये मान लेते हैं कि जो रेजिस्टेंस इन सीरीज है जिसकी वैल्यू यहाँ पर कितना दिया है, 990 ओहम दिया है, या आप इसे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी कह सकते हो। और आगे क्या बोला है, and a cell of E M F 2 volt. तो ई एम एफ की वैल्यू यानी कि ई दिया है which is equal to 2 volt, और हमें कैलकुलेट क्या करना है, calculate the potential gradient along the wire. Potential gradient को के से डिनोट करते हैं, ठीक है, और हम जानते हैं कि के का जो फॉर्मूला होता है वो वी बाई एल होता है। ठीक है, तो अगर मुझे पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालना है तो अब देखो क्या करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने बोला पोटेंशियल ग्रेडियंट का फॉर्मूला क्या होता है, वी बाई एल होता है। क्या होता है, वी बाई एल। तो सिंस यहाँ पर मुझे पोटेंशियल की जगह पर ई एम एफ दिया है तो, तो इसी फॉर्मूले को मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, K is equal to E by L. क्या हो जाएगा, K is equal to E by L. अब मुझे यहाँ पर करना क्या है, ध्यान से सुनो। तो देयरफॉर सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूंगा E by L is equal to, याद रखना ई बाई एल को ही हम पोटेंशियल ग्रेडियंट कहते हैं, ठीक है। तो E by L is equal to, अब यहाँ पर क्या हम value पुटअप करेंगे, देखो जैसे कि हम जानते हैं V is equal to formula क्या होता है I R, तो उसी तरीके से E is equal to भी क्या होता है I R होता है। तो E की जगह पर मैं क्या रख दूंगा, I R रख दूंगा और अपॉन में क्या हो जाएगा L, ठीक है। अच्छा यहाँ पर मैं कैपिटल L यूज़ कर रहा हूँ, तो आप चाहिए तो यहाँ पर भी इसे कैपिटल L लिख लेना, ठीक है। तो पोटेंशियोमीटर वायर को हम कैपिटल L से डिनोट कर लेते हैं। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में मुझे क्या करना है, अगर ध्यान से देखेंगे तो E बाई L जो है यहाँ पर I मुझे गिवन नहीं है, I मुझे गिवन नहीं है, बट मुझे पता है कि I की value क्या होती है। I की value होती है E upon R plus R S, ठीक है। यानी ये बेसिकली कौन सा फॉर्मूला है, तो देखो यार ये यही फॉर्मूला है, सारे घुमा फिरा के वही फॉर्मूले लगते हैं। I is equal to formula क्या हो जाएगा, E अपॉन आर हो जाएगा। और अगर सर्किट में एक और रेजिस्टेंस जुड़ा है तो उस रेजिस्टेंस को यहाँ पर जोड़ दो, जितने रेजिस्टेंस ऐड होते जाएंगे उतने रेजिस्टेंस को आप यहाँ पर ऐड कर दो। अगर इंटरनल रेजिस्टेंस होता तो स्मॉल आर ऐड कर देते, ठीक है। तो अब हमें आई की जगह पर value रख देना है E upon R plus R S into क्या हो जाएगा यहाँ पर, इंटू में हो जाएगा आर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा एल, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, therefore E by L is equal to, E की value हमें टू वोल्ट गिवन है, ठीक है। आर की value इनिशियल आर रेजिस्टेंस कितना दिया था, that is ten ohm, ठीक है। वहीं पर आर एस की value कितनी है नाइन नाइन्टी, इंटू यहाँ पर क्या हो जाएगा आर, आर की value क्या है टेन है, डिवाइडेड बाई एल, एल की value क्या है टू मीटर, एल की value क्या है टू मीटर, ठीक है। तो देयरफॉर अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इसको लिखना है E by L is equal to two into ten, ठीक है। और यहाँ पर नाइन्टी, नाइन नाइन्टी प्लस टेन कितना हो जाएगा थाउजेंड, और टू इसके साथ आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो टू से टू क्या हो जाएगा कैंसिल, जीरो से एक जीरो गया। तो देयरफॉर यहाँ से मुझे बताओ ई बाई एल की जो value मुझे मिलेगी वो क्या मिलेगी, वन अपॉन हंड्रेड, मतलब टेन रेस टू टू होता है। तो देयरफॉर अगर इस टेन रेस टू टू को मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो इसे क्या लिख सकता हूँ, one into ten raise to minus two, और इसका यूनिट हो जाएगा वोल्ट पर मीटर। इसको अगर आप चाहिए तो ऐसा भी लिख सकते हो, therefore E by L is equal to zero point zero one volt per metre, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इसका आंसर देना है। तो अगर आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप ये फॉर्मूला याद रखना, पोटेंशियल ग्रेडियंट का फॉर्मूला होता है K is equal to V by L, या आप इसी को कह सकते हो K is equal to E by L। तो अगर वहाँ पर करंट गिवन नहीं है, क्योंकि सबसे पहले V की जगह पर आप क्या लिखोगे, I R लिखोगे, और करंट गिवन नहीं है तो आप ये वाला फॉर्मूला याद रखना और ये फॉर्मूला वहाँ पर इंप्लीमेंट कर देना, ठीक है। तो आसानी से हमें इनका आंसर मिल जाएगा।
इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन अक्टूबर 2015 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या गिवन है। यहाँ पर दिया है potentiometer wire has a resistance of per unit length 0.1 ohm per metre. तो बेसिकली यहाँ पर हमें जो वैल्यू गिवन है उससे हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ दिया है। तो रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ का मतलब हो जाएगा आर बाई एल और इसकी जो वैल्यू गिवन है that is 0.1 ohm per metre. तो देखो अगर आपको नॉर्मली पढ़ने से कुछ चीज़ें समझ में ना आए तो अगर आप यूनिट देखोगे तो यूनिट से भी आप पहचान सकते हो कि बेसिकली इसमें क्या हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर आर बाई एल मतलब क्या, ओहम पर मीटर, क्योंकि रेजिस्टेंस का यूनिट ओहम होता है और लेंथ का यूनिट मीटर होता है। तो हमें रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ की वैल्यू गिवन है। और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है यहाँ पर, a cell of E M F one point five volt. तो अब जो ई एम एफ की वैल्यू यहाँ पर गिवन है वो कितना दिया है, 1.5 volt, balances against a length of the wire which is 300 centimetre. तो लेंथ ऑफ द वायर मान लेते हैं 300 सेंटीमीटर, जिसे अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करूँ तो ये हो जाएगा 3 metre. Find the current in the potentiometer wire, और हमें क्या निकालना है, करंट निकालना है। तो it is similar to previous question जो मैंने आपको अभी करके बताया था, बस इसको थोड़ा सा हमें मॉडिफिकेशन करना है। तो ध्यान से सुनना यहाँ पर क्या करना है। तो इनिशियली मैं जानता हूँ कि ई को मैं क्या लिख सकता हूँ, आई इंटू आर लिख सकता हूँ, सही है। ई को क्या लिख सकता हूँ, आई इंटू आर। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, सिंस मेरे पास एल है तो मैं दोनों साइड इक्वेशन को एल से डिवाइड कर देता हूँ। अब देखो कितना आसान हो गया ये। यहाँ पर आर बाई एल जो आपको दिखाई दे रहा है इसकी वैल्यू तो मैं ऑलरेडी जानता हूँ, ठीक है, क्योंकि आर बाई एल मुझे गिवन है, मुझे निकालना करंट है। तो सबसे पहले यहाँ पर अब हम फॉर्मूले को मॉडिफाई करने से पहले हम इसकी वैल्यू को पुटअप कर देते हैं। तो ई एम एफ की वैल्यू मुझे दिया है 1.5, एल की जो वैल्यू मुझे गिवन है वो है 3 दिया है, आई मुझे कैलकुलेट करना है और आर बाई एल की जो वैल्यू है दैट इज 0.1, कितना दिया है 0.1। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो therefore 1.5 upon three into zero point one is equal to क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ तो देयरफॉर लिख सकता हूँ I is equal to 1.5 upon zero point three. अगर मैं ऊपर नीचे से पॉइंट हटा दूँ तो मैं इसे सीधा लिख सकता हूँ फिफ्टीन बाई थ्री, और फिफ्टीन बाई थ्री मतलब कि अगर 3 से डिवाइड किया जाए तो आंसर आ जाएगा 5 एम्पियर। तो देखा जाए तो curretelectricity से काफ़ी इजी क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं PYQs के रेस्पेक्ट में। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन फरवरी 2015 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। यहाँ पर resistance of a potentiometer wire is 0.1 ohm per centimetre. तो जैसे कि अभी मैंने एक क्वेश्चन आपको कराया था, कुछ इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर दिया है और इसकी वैल्यू है यहाँ पर 0.1 ओहम पर सेंटीमीटर, मतलब इसका यही मतलब है कि resistance per unit length given है, लेकिन ऐसा यूनिट के हिसाब से इसे ओहम पर मीटर में होना चाहिए। तो मैं इसे कन्वर्ट कर लेता हूँ 0.1 ओहम पर सेंटीमीटर से मुझे किसमें कन्वर्ट करना है, ओहम पर मीटर में। तो देखो सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, ten raise to minus two. तो ten raise to minus two जब ऊपर आएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो ये zero point one into ten raise to two और ये हो जाएगा ओहम पर मीटर, ठीक है। तो देयरफॉर फाइनली मैं आर की वैल्यू को यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, आर को लिख सकता हूँ zero point one into ten raise to two का मतलब हो जाएगा टेन ओहम पर मीटर, ये हमें यहाँ पर गिवन है। और आगे क्या बोला है, a cell of E M F one point five volt, तो यानी यहाँ पर जो बेसिकली सेल है उसका ई एम एफ दिया है 1.5 वोल्ट गिवन है। Balanced at 300 centimetre of the potentiometer wire, तो जो बैलेंसिंग लेंथ है मान लेते हैं एल, इसकी वैल्यू अगेन दिया है 300 सेंटीमीटर, जिसे मैं लिखूंगा तो ये बेसिकली 3 मीटर हो जाएगा। और फिर अगर हम आगे क्वेश्चन में देखेंगे तो यहाँ पर क्या गिवन है, calculate the current and balancing length for another cell. तो हमें करंट निकालना है तो करंट मान लो आई हो गया, और हमें balancing length of another cell निकालना है। तो balancing length of another cell मतलब मान लेता हूँ कि मुझे मैं एल टू निकालना है, और ये जो पहले जो लेंथ दिया है बैलेंसिंग लेंथ, इसे हम एल वन मान लेते हैं, ठीक है, ओके। आगे और क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला है, balancing length for another cell of E M F 1.4 volt, 1.4 volt यानी कि ये हमें ई टू की वैल्यू दिया है, कितना वैल्यू दिया है 1.4 वोल्ट। तो चलो अब इस क्वेश्चन को वापस एक बार हम समझ लेते हैं। स्टार्टिंग से क्या दिया है, resistance of a potentiometer wire 0.1 ohm per centimetre, तो आर बाई एल की वैल्यू मिल गई। A cell of E M F 1.5 volt, तो ई मिल गया। बैलेंस्ड एट 300 सेंटीमीटर, तो मान लेते हैं ये ई वन और उसका बैलेंसिंग लेंथ है 300 सेंटीमीटर। और कैलकुलेट द करंट, तो ठीक है पहले यानी कि हमें पहले वाले के वैल्यू के रेस्पेक्ट में करंट निकालना है, ठीक है। और जब हम करंट निकाल लेंगे उसके बाद क्या बोला है, also find the balancing length for another cell जिसका ई एम एफ क्या है 1.4 वोल्ट। तो इजी क्वेश्चन है ये, बस हमें यहाँ पर दो फॉर्मूले अप्लाई करने हैं। तो सबसे पहले एज यूजुअल जो हमने इसके प्रीवियस क्वेश्चन में किया था उसका फॉर्मूला यहाँ पर इंप्लीमेंट करेंगे। मैंने आपको क्या बताया था, देयरफॉर ई एम एफ का फॉर्मूला क्या होता है, आई इंटू are होता है। तो यहाँ पर हमें एल से इस दोनों साइड इक्वेशन को डिवाइड कर देना है। ई की वैल्यू ऑलरेडी मुझे गिवन थी, क्या दिया था ई की वैल्यू पहले देखो 1.5 वोल्ट, और आर की आर बाई एल की वैल्यू क्या है 10। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा 1.5 upon three is equal to I मुझे फाइंड करना है और आर बाई एल की वैल्यू क्या है 10 है। तो देयरफॉर इसे मैं क्या लिख सकता हूँ 1.5 upon three into ten is equal to क्या हो जाएगा आई। नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या करेंगे, इसको मैं लिखता हूँ नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या करेंगे, इसको मैं लिखता हूँ, ये हो जाएगा हमारा बेसिकली, अगर मैं इसे थ्री से कट कर दूँ तो ये ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, अपॉन क्या हो जाएगा टेन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आई, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप आपको पता है कि टेन मतलब कि टेन रेस टू वन ऊपर जाएगा तो माइनस वन, तो फाइनली आई की जो वैल्यू मिलेगी that will be zero point zero five ampere. ये हमें करंट मिल गया, ठीक है। When the balancing length of the wire is 300 centimeter and the EMF of 1.5 volt, then the current passing through is 0.05 ampere. अब इसी क्वेश्चन में हमें और क्या कैलकुलेट करना था, बैलेंसिंग लेंथ निकालना है और दो EMF गिवन है, तो देयरफॉर यहाँ पर हमें जो इक्वेशन अप्लाई करना है that is related to compare the EMF of the cell, और फॉर्मूला होता है E one by E two is equal to L one by L two. तो मैं फिर एल टू की वैल्यू को ऐसे लिख लेता हूँ, that is L one into क्या हो जाएगा E two by E one हो जाएगा, ठीक है। तो therefore L two is equal to L one की जो वैल्यू मुझे गिवन है वो थ्री दिया है, क्या दिया है थ्री, ठीक है। देखो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आप मीटर में रख के सॉल्व करोगे तो आपका बैलेंसिंग लेंथ मीटर में आंसर आएगा, अगर आप सेंटीमीटर में रख के सॉल्व करोगे तो आपका बैलेंसिंग लेंथ सेंटीमीटर में आएगा। तो फिलहाल मैं इसे मीटर में रख के सॉल्व कर रहा हूँ। ई टू की जो वैल्यू मुझे गिवन थी दैट वाज वन पॉइंट फोर, तो वन पॉइंट फोर लिख लेते हैं। और वहीं अगर देखा जाए तो जो ई वन की वैल्यू मुझे गिवन थी दैट इज़ वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वन पॉइंट फाइव। अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम ये कह सकते हैं कि ऊपर नीचे की अगर मैं पॉइंट वैल्यू हटा दूँ तो ये हो जाएगा फोर्टीन बाई फिफ्टीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा फोर्टीन बाई फिफ्टीन। नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या करेंगे, थ्री से अगर मैं कट करूँगा तो ये फाइव हो जाएगा, तो देयरफॉर एल टू की जो वैल्यू मुझे मिलेगी that will be fourteen by five. और फोर्टीन बाई फाइव को हमें यहाँ पर डिवाइड करना है, तो अगर मैं डिवाइड करूँगा तो फोर्टीन से फाइव को तो ये क्या हो जाएगा टू पॉइंट फोर जीरो एट आ जाएगा, और इसका यूनिट क्या लिख लेंगे मीटर, और अगर मुझे सेंटीमीटर में लिखना है तो ये हो जाएगा टू एटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हमें यहाँ पर सॉल्व करना है। तो वापस से समझ लो, क्योंकि इसमें दो चीज़ें गिवन थी, तो सबसे पहले हमें आर बाई एल की वैल्यू दिया था और हमें कैलकुलेट करना था current passing when the E M F applied is one point five volt and the balancing length is three metre. फिर हमने करंट तो निकाल लिया, बाद में हमें ई एम एफ दिया वन पॉइंट फोर वोल्ट का और हमें बोला कि बताओ उसका बैलेंसिंग लेंथ कितना होगा, जिसका आंसर हमें मिल गया टू एटी सेंटीमीटर। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन 2014 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या गिवन है। A potentiometer wire has a length of 4 metre, तो हमें यहाँ पर लेंथ दिया पोटेंशियोमीटर वायर का, तो लिख लेते हैं 4 metre and a resistance of 5 ohm, तो रेजिस्टेंस आर की जो वैल्यू गिवन है that is 5 ohm. What resistance should be connected in series, और हमें क्या बोला है कि what resistance should be connected in series, मतलब मुझे आर एस निकालना है, ठीक है।
And a cell of E M F two volt, तो सेल ऑफ ई एम एफ मतलब कि ई की value दिया है which is equal to two volt given है, एंड द इंटरनल रेजिस्टेंस भी मुझे दिया और इंटरनल रेजिस्टेंस की value कितनी है, वन ओहम है। To get a potential gradient of, potential gradient मतलब आप वी बाई एल भी कह सकते हो या इसी को आप ई बाई एल कह सकते हो, और इसकी जो value मुझे गिवन है that is equal to ten raise to minus three, और याद रखना ये वोल्ट पर सेंटीमीटर में है, तो जब मैं इसे वोल्ट पर मीटर में कन्वर्ट करूँगा तो ten raise to minus three, और सेंटीमीटर से metre ten raise to minus two होता है, लेकिन उसका पावर जब ऊपर आएगा तो प्लस टू हो जाएगा, यानी इसका आंसर मुझे मिलेगा ten raise to minus one volt per metre. ठीक है, तो ये सारी हमें कंडीशन गिवन है। तो देखो इसको सॉल्व करना बहुत आसान है, जो हमने फॉर्मूला ऑलरेडी अभी दो तीन सम्स में लगाया है वही लगाना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर ई एम एफ का फॉर्मूला लगाना है, E is equal to I into R करना है, और यहाँ पर एल से आपको क्या करना है, इस पूरे इक्वेशन को डिवाइड करना है। ठीक है, डिवाइड कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, therefore E by L is equal to, I की value मुझे नहीं दिया है तो आई की value याद रखना, आई को क्या लिख सकते हैं, E upon R plus R S plus small R. मैंने आपको बोला था ना कि जितने रेजिस्टेंस होंगे सारे रेजिस्टेंस को एक जगह पर ऐड कर देना है, इनटू क्या हो जाएगा कैपिटल आर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा एल। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, ध्यान से सुनो, ई बाई एल की value मुझे गिवन है which is equal to ten raise to minus one metre is equal to E M F जो मुझे गिवन है क्वेश्चन में वो कितना दिया है, ई एम एफ की value गिवन है that is equal to two volt, तो मैं यहाँ पर टू रख देता हूँ। वहीं सारे रेजिस्टेंस को अब हमें ऐड करना है, तो पहले हमें रेजिस्टेंस कितना दिया था, फाइव ओहम दिया था, क्या दिया था फाइव ओहम, और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है वन ओहम, तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं फाइव ओहम और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना मुझे गिवन है दैट इज़ वन ओहम, तो five plus R S plus कितना हो जाएगा वन और इंटू आर, तो आर की value अगेन क्या हो जाएगी five ohm divided by L, और जो मुझे length of the wire given है वो कितना दिया है फोर मीटर। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, देयरफॉर ये हो जाएगा ten raise to minus one is equal to ये टू इंटू फाइव हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू इंटू फाइव अपॉन में क्या होगा, ध्यान से सुनना अब, तो फाइव प्लस वन सिक्स यानी कि आर एस प्लस क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, और ब्रैकेट के बाहर यहाँ पर हम इसे फोर रख देते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप में हमें पता है क्या करना है। देखो देयरफॉर सिंपल सा लॉजिक है, ये ten raise to minus one है, टू फाइव ज़ा कितना होता है टेन, आपको चाहिए तो इसे सिंप्लीफाई कर लो, टू से कट कर दो, तो ये फाइव अपॉन और टू से अगर मैं ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो जाएगा टू आर एस प्लस क्या हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, two R S plus twelve. अब अगेन मैं अगर इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँगा, देयरफॉर मैं इसे लिख सकता हूँ that is two R S plus twelve into ten five और ten raise to minus one को ना नीचे लेके आ जाता हूँ। ठीक है, ten raise to minus one, तो देयरफॉर देयरफॉर फाइनली मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, two R S plus twelve is equal to ten raise to minus one ऊपर आएगा तो प्लस वन और प्लस वन और फाइव करूँगा मतलब कि ये फिफ्टी हो जाएगा, है ना। टेन रेस टू माइनस ऊपर आएगा तो प्लस वन और टेन रेस टू वन का मतलब टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या करना है, therefore you will write two R S is equal to, तो देयरफॉर अगर मैं फिफ्टी माइनस ट्वेल्व करूँगा तो आर एस की जो वैल्यू मुझे मिलेगी that will be equal to thirty eight divided by two, और थर्टी एट डिवाइडेड बाई टू का जो यहाँ पर मतलब होता है दैट इज़ नाइनटीन ओहम। तो जो रेजिस्टेंस हमने सीरीज में लगाया था उस रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, नाइनटीन ओहम। तो देखो ये जो कुछ क्वेश्चन थे इसे मैंने आपको एकदम बेसिक फॉर्मूले से सॉल्व करा दिया है, तो बस आप ये टेक्निक याद रखना तो बहुत आसानी से आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी PYQs हमारे आए थे तो वो सारे मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। अगर आप इतने भी PYQs कर लेते हो तो आपका काम आसान हो जाएगा और आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपको स्पेशली दो पॉइंट पे ज़्यादा फोकस करना है, दैट इज़ मीटर ब्रिज वाले क्वेश्चंस पे, और सेकंड नंबर का जो है that is related to potentiometer. याद रखना है कि पोटेंशियोमीटर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का।